हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि क्लिनिक प्लस शैम्पू और हल्दी से नेचुरली तरीका से आप अपनी स्किन को कैसे गोरा कर सकते हैं। तो यह बिल्कुल नेचुरल तरीका है और हल्दी जो रहता है वो एकदम आ, मतलब कि जो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है और क्लिनिक प्लस शैम्पू से सारे दाग धब्बे मतलब सारे मैल सब हट जाते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए इस video को शुरू करते हैं। तो <clears throat> सबसे पहले ले लेना है ये हल्दी, जो कि अच्छा वाला हल्दी रहना चाहिए, जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हो, और ये क्लिनिक प्लस शैम्पू ले लेना है, ठीक है। तो जो एक रुपया में आसानी से उपलब्ध हो जाता है। चलिए video को शुरू करते हैं। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों, मैंने ये कटोरा ले लिया है जिसमें मैं इस हल्दी को डाल देती हूँ, ठीक है। तो ये हल्दी डाल डला चुका है, एक कटोरा ले लेना है और ये एक प्लेट ली हूँ मैं, ठीक है। तो इसमें अब डालना है क्लिनिक प्लस शैम्पू, इसको अच्छे से डाल देना है, ठीक है। तो आप अगर जा रहे हैं कहीं पर भी अचानक और आपका मतलब हाथ पैर अच्छा से साफ़ नहीं हुआ है तो आप आसानी से इससे साफ़ कर सकते हैं, जिससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। उसके बाद आपको ये क्लिनिक प्लस शैम्पू ले लेना है। आप कोई भी शैम्पू ले सकते हैं, इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। तो मुझे आसानी से ये उपलब्ध हो गया है, इसलिए मैं ये वाला शैम्पू ली हूँ। इसको फाड़ करके इसमें डालना है, ठीक है। तो एक शैम्पू आपको डाल देना है और बस एक चम्मच ही आपको लेना है हल्दी, ठीक है। तो इसको मैं डाल देती हूँ इसमें। देख सकते हैं पूरा डला चुका है। अब इसको मिक्सअप कर लेना है, ठीक है। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। इसको मिक्स करते करते इसको जेली टाइप का बना देना है, ठीक है। तो देख सकते हैं ये जेली टाइप का बन रहा है। इसको अच्छे से मिक्स करना है, जैसे एलोवेरा जेल होता है उसी टाइप का ये बन जाएगा। इसको मिक्स करते रहना है। देखिए अब ये मिक्स हो चुका है, ठीक है। तो आप इसको कहीं पर भी आप इसको लगा सकते हैं, आप अपने हाथ पैर मुंह कहीं पर भी लगा सकते हैं, जिससे आपका मैल आसानी से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और अगर आपके पास नींबू उपलब्ध है तो आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए देखिए दोस्तों, मैं इसको अपने पैरों पे लगाऊंगी, ठीक है। आप कहीं पर भी लगा सकते हैं, हाथ पैर कहीं पर भी। तो मैं इसको अपने पैरों पर लगा के दिखाऊंगी। एक पैर में ही मैं आपको लगा के दिखाऊंगी, जिससे आपको <clears throat> दो, दोनों में अंतर समझ में आएगा और इसका लाइव प्रूफ आपको समझ में भी आ जाएगा। तो इसको अच्छे से लगा लेना है और पाँच से दस मिनट तक इसको रखना भी है, ठीक है। तो इसको सप्ताह में दो से तीन बार आप इसको यूज़ कीजिए, तब इससे आपका आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। एक बार से इसका फ़र्क नहीं मिलेगा देखने को, ठीक है। तो इसको देख सकते हैं मैंने पूरे पैर पे अच्छे से लगा लिया है। ये जो है इसको पूरा लगा लेना है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं देख सकते हैं लग चुका है। अब इसको पाँच से दस मिनट रखना है, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं मैंने अपने पैर को धो के आ गई हूँ मैं। तो ये वाला पैर है जिसमें मैंने साफ़ किया था और ये बिना साफ़ किया हुआ पैर है। तो दोनों में आपको अंतर देखने को मिल रहा होगा। Thank you friend.